नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे headache यानी कि सर दर्द के बारे में। सर दर्द किन कारणों की वजह से होता है, इसके पीछे के लक्षण आपको कैसे देखने को मिलते हैं, कब इसको migraine और कब आप headache में इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, और ऐसी कौन सी homeopathic medicine है जिसको प्रयोग करके आप अपनी headache की परेशानी को हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों headache यानी कि सर दर्द हम सभी ने अपने जीवन में कभी ना कभी इसको ज़रूर महसूस किया है। किसी को प्रतिदिन यानी कि डेली headache की टेंडेंसी होती है, किसी को महीने में या साल भर में कभी एक आध बार headache हो जाता है। महीने या साल भर में कभी एक आध बार headache हो जाना दोस्तों इसको हम डिजीज़ में बिल्कुल कंसीडर नहीं कर सकते। ये मे बी आपके लाइफस्टाइल के वजह से, आपकी नींद डिस्टर्ब रही हो या किसी अन्य कारण के वजह से आपको headache हो सकता है, तो उसके लिए आप बिल्कुल भी tension ना लें और उसको कृपया इग्नोर करें। लेकिन यही headache होने की टेंडेंसी आपको हर दिन या हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार अगर बनी रहती है आपको, तो थोड़ा सा सचेत होने की आवश्यकता है और आपको इसको एज ए headache कंसीडर ज़रूर करना है। अब बात करते हैं कि आपको जो कारण है वो क्या मुख्य कारण है जिनके वजह से आपको सर में दर्द होने की परेशानी हो सकती है। आपका दोस्तों जो आ, सोने या उठने का जो पैटर्न है या खाने का जो तरीका है उससे भी आपको सर दर्द की परेशानी हो सकती है। अगर आपकी नींद डिस्टर्ब रही है तो भी आपको सर में दर्द हो सकता है। आपने कुछ ऐसा खाया जिसकी वजह से आपको एसिडिटी टेंडेंसी हुई, उसके वजह से भी आपको headache हो सकता है। इसके बाद आपका जो आई है उसमें अगर आपको पावर बढ़ रहा है तो भी आपको फ्रीक्वेंट headache टेंडेंसी देखने को मिल सकती है। इसके अलावा एंजाइटी, डिप्रेशन, बहुत सारी ऐसी मेडिसिन्स हैं जिनके साइड इफेक्ट से आपको सर में दर्द देखने को मिल सकता है। बहुत बार एलर्जी के बाद आपको सर में दर्द देखने को मिलता है जिसे sinus headache बोलते हैं, और आपको यहाँ ये फ्रंटल एरिया में सर में दर्द की पॉसिबिलिटी ज़्यादा देखने को मिलती है। आप बहुत देर तक भूखे रह गए हैं, आपका बीपी बहुत डाउन हो गया है या इवन बहुत हाई हो गया है, इन दोनों ही केसेस में आपको सर में दर्द देखने को मिल सकता है। आप आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, वीक हैं। इसके अलावा दोस्तों आप बहुत ज़्यादा कंटिन्यू स्टडी कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस की कंडीशन में हैं, इसमें भी आपको headache देखने को मिल सकता है। धूप में आप एक्सपोज हो गए, आपको सन स्ट्रोक हो गया है, इस केस में भी आपको headache देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ ऐसे बेसिक कारण है। इवन इलेक्ट्रोलाइट्स की गड़बड़ी में जब आपके सोडियम पोटेशियम डिस्टर्ब हो जा रहे हैं और बॉडी बहुत ज़्यादा ड्रेन हो गई, उस केस में भी आपको headache देखने को मिल सकता है। तो ये कुछ ऐसे बेसिक कॉजेज हैं जिनके वजह से आपको सर में दर्द आए दिन देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो आपको अपने कॉजेज पे काम करना है कि आपको कॉज पता हो कि आपको किन कारणों की वजह से आपके सर में दर्द हो रहा है। बात करते हैं इनके लक्षणों की। लक्षणों के आधार पे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि आपको किस तरह का headache है और उसके पीछे का कारण क्या है। जैसे कि मैंने बताया था कि एलर्जी के यू नो एलर्जी की वजह से जो आपको सर में दर्द देखने को मिलेगा वो मोस्टली आपको इस पार्ट पे मिलेगा, आईब्रो के ऊपर और फ्रंटल एरियाज में देखने को मिलेगा। यहाँ अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको दर्द ज़्यादा महसूस होगा। इसके अलावा जो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के केस में सर में दर्द देखने को मिलता है वो पीछे आपके नेक से लेकर आपके बैक साइड में headache देखने को मिल सकता है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको ओवरऑल अगर सर में दर्द रह रहा है तो आपके बीपी फ्लैक्चुएशन की वजह से या सन स्ट्रोक, इलेक्ट्रोलाइट्स की गड़बड़ी की वजह से सर में दर्द देखने को मिल सकता है। विजन में आपको अगर गड़बड़ी आई है यानी कि पावर आपके आंखों का बढ़ रहा है तो आपकी आइस बॉल में आपको पेन देखने को मिल सकता है। तो इस तरह के लक्षण हैं। अब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे headache और migraine के केसेस में। दोस्तों migraine का जो केस होता है उसमें आपको हाफ साइडेड पेन देखने को मिल सकता है कि आपके सर के आधे हिस्से में आपको सर में दर्द देखने को मिल रहा है, बट नॉर्मल headache में ऐसा देखने को बहुत ही कम मिलता है और अगर ऐसा मिलने लगा तो वो आपका सर में दर्द जो है migraine की साइड शिफ्ट कर रहा होता है। इसके अलावा migraine में आपको उल्टी जैसी लगती है, आपको साउंड से, लाइट से सीवियर एलर्जी होती है, मतलब आपको एक, एक आपको लगता है कि आप एक ऐसे अंधेरे कमरे में बैठ जाएं जहाँ पे एकदम पिन ड्रॉप साइलेंट हो, आपको आ, बिल्कुल भी नॉइज़ या लाइट प्रॉब्लम कॉज करने लग जाती है। लेकिन दोस्तों ये headache के केस में अमूमन ऐसा देखने को नहीं मिलता है। headache किसी को है तो थोड़ी परेशानी उनको लाइट आवाज़ से लग सकती है, बट इतनी सीवियरिटी के साथ नहीं लगेगी जितनी migraine पेशेंट्स को लगती है। इसके अलावा आपको जो migraine में वॉमिटिंग हो जाती है या कंटिन्यू ऐसा सेंसेशन बना रहता है कि आपको उल्टी हो जाएगी, बट headache के केस में ऐसा बहुत ही कम या ना के बराबर देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों homeopathic medicine के बारे में। मैं आपको आज एक ऐसा पेटेंट रिकमेंड करूंगी दोस्तों जो हर इवन वो अगर migraine साइड का भी headache आपको शिफ्ट कर रहा है तो वो उस पर भी बहुत अच्छी काम करती है और आपको हर तरह के headache, चाहे वो थ्रोबिंग headache है, आपको लग रहा है जैसे कोई सर पे हथौड़े मार रहा है, sinus headache है, सर्वाइकल headache है, इवन आपको आईज के अंदर आई बॉल पे पेन लग रहा है, हर तरह के headache पे ये बहुत अच्छा काम करेगी। इवन आप स्टडी करते हैं, आप कंटिन्यू स्टडी करने के बाद आपको सर में दर्द होने लग जाता है, आप ओवर फोकस्ड होके कुछ कर रहे हैं, नींद के बाद से आपको सर में दर्द हो रहा है, स्ट्रेस डिप्रेशन के वजह से हो रहा है, तो ये सारे ही चीज़ों पर ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। इस दोस्तों आज मैं आपको बताऊं कि शॉबे ब्रांड का अल्फा एच ए नाम से आपको ये पेटेंट ड्रॉप खरीद के लाना है। बहुत ही अच्छा काम करता है हर तरह के headache इश्यूज पे। आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे ये बहुत इजीली मिल जाएगा, आपको लाना है। इसकी 30 एम एल की फाइल मिलती है, आपको लाना है। इसके अगर आपको बहुत ज़्यादा सीवियरिटी के साथ पेन है तो आप अगर बहुत एक्सट्रीम में है तो आप इसको हर दो घंटे पे प्रयोग कर सकते हैं, और अगर एक मैनेजेबल स्टेट में है तो आप दिन में तीन बार आपको लेना है। लेना कैसा है, 10 से 15 बूंद आधा कप पानी में डाल के लेना है आपको दिन में तीन बार नॉर्मल कंडीशन में, और अगर बहुत सिवियरिटी में है तो आप उसको हर दो घंटे पे प्रयोग कर सकते हैं जब तक आपका सर दर्द ठीक ना हो या आपको उससे आराम ना मिल जाए।
अगर आप बहुत क्रॉनिकली headache से सफ़र हैं तो आप इसको कम से कम दो से तीन महीने लगातार प्रयोग करें, ये आपके headache संबंधित परेशानी को जड़ से निकाल देगा। और अगर आपको अभी अचानक से शुरू हुआ है या कुछ ऐसी परेशानी के बाद आपको शुरू हुआ है तो आप इसको दो से तीन दिन लेकर आप बंद कर सकते हैं। दोस्तों अल्फा एच ए में आपको belladonna, spigelia, nux vomica, glonoine, secale cor, ये ऐसी इंपॉर्टेंट मेडिसिन पड़ी हैं जो आपके gastric headache को, धूप में निकलने के बाद हुए headache को, इस एक न्यूरोलॉजिकल जो headache होता है उस कंडीशन में, थ्रोबिंग पल्सेटिंग पेन है इस कंडीशन में, साइनस की कंडीशन है इस कंडीशन में, इन सारे ही तरह के सर दर्द में बहुत ही अच्छा काम करती है। आप डेफिनेटली एक बार इसको ट्राई करें और अगर आप क्रॉनिकली headache से सफ़रर हैं तो आप इसको दो से तीन महीने प्रयोग करने के बाद खुद बहुत ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट अपने आप में देखेंगे कि आपको सर में दर्द अब पहले से बहुत कम यानी कि ना के बराबर हो गया है। इसके साथ साथ कुछ चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते तो आपका headache ऑटोमेटिकली काफ़ी हद तक बेटर रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी नींद। नींद प्रॉपर रखें। आप बहुत कम स्लीप लेने से भी आपको सर में दर्द होने की टेंडेंसी बढ़ सकती है। स्ट्रेस एंजाइटी को कम रखें। पानी की मात्रा, क्योंकि इस समय गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही तो पानी की मात्रा अपने शरीर में बहुत अच्छी रखें, जिससे आपको सन स्ट्रोक होने की पॉसिबिलिटी कम रहेगी और साथ ही साथ जो इलेक्ट्रोलाइट्स की गड़बड़ी होती है उसकी भी पॉसिबिलिटी काफ़ी कम रहेगी, तो सर में दर्द ट्रिगर होने की टेंडेंसी बहुत कम हो जाएगी। चौथी है सन में यानी कि धूप में जितना कम हो सके, स्पेशली दिन के टाइम की जो धूप होती है उसमें कम से कम निकलने की कोशिश करें और अगर निकलना भी है तो अपने सर को प्रॉपरली आप किसी कॉटन के कपड़े से कवर करके रखें, जिससे सर पे आपके डायरेक्ट सन रेजेस ना पड़े, जो आपके सर दर्द को ट्रिगर नहीं करने पाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी भी फ्रीक्वेंट headache कॉज करती है, तो अगर आपने रिसेंटली कोई भी विटामिन बी ट्वेल्व सप्लीमेंट नहीं खाया है तो विटामिन बी ट्वेल्व को लेना शुरू करें, ये आपके headache टेंडेंसी को काफ़ी हद तक कम करेगा। इसके अलावा अगर आई साइट इशू है तो आप एक बार आँख जरूर चेक कराएं। sinus headache अगर हो रहा है तो अपने साइनस की परेशानी पे फोकस करके मेडिसिन लें तो ही आपका headache कंप्लीट होगा, अदरवाइज आप एच ए से कम तो ज़रूर होगा लेकिन इसके बार बार बनने की टेंडेंसी बनी रहेगी। तो एलर्जी की दवाएं भी उसके साथ साथ शुरू करवाएं, देन आपका headache कंप्लीटली ठीक हो जाएगा। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हुई इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.